विधानसभा चुनाव से पहले शिवराज सरकार ने नया कार्ड खेलते हुए कंप्यूटर बाबा सहित पाँच बाबाओं को राज्य मंत्री का दर्जा दे दिया है। बल्लभ भवन की चार दीवारी से निकले इस फैसले ने नर्मदा घोटाला यात्रा की प्लानिंग तो फेल कर दिया, लेकिन मिनिस्टर बनते ही बाबाओं ने अपने तेवर दिखाने शुरू कर दिए।
कि जब सर अपनी बात पहुंचाने के लिए किस किस के पीछे घूमे, हमारे संतों का भी तो रहता है, ये घूम घूम के थक गए।
अब कंप्यूटर बाबा ने मुख्यमंत्री Shivraj Singh चौहान से विधानसभा का टिकट मांगा है।
तो साधुओं ने कहा कि क्यों ना हमारे भी
इसके पीछे मंशा है कि madhya pradesh में ज्यादा से ज्यादा बाबाओं को चुनाव में उतारा जाए। जरा आप भी देख लीजिए कंप्यूटर बाबा के तेवर।
कि हमारे संतों का भी तो कुछ मन में रहता है कि जब सर अपनी बात पहुंचाने के लिए किस किस के पीछे घूमे, हमारे संतों का भी तो रहता है, ये घूम घूम के थक गए। तो साधुओं ने कहा कि क्यों ना हमारे बीच से ही कोई जाए। और यदि मंडला, सिवनी और balaghat और डिंडोरी वालों ने सबने विचार किया कि हमारे संतों के बीच में एक संत है जो आ, हमारे खड़ेश्वरी जी हैं, क्यों ना उनको केवलारी से लड़ाया जाए, तो फिर हमारे दायित्व तो होता है कि संतों की बात हम माननीय मुख्यमंत्री तक पहुंचाएंगे और संतों की अहम भूमिका जो है उस पर हम पूरी कोशिश करेंगे कि वो आ, उस वहाँ तक पहुँचे।
राज्य मंत्री बनने के बाद मिनिस्टर बाबाओं का रौब देखते ही बन रहा है। मंडला पहुँचे कंप्यूटर बाबा ने साधु संतों को राजनीति में मौका मिलने की बात करते हुए खड़ेश्वरी बाबा को विधानसभा चुनाव में टिकट देने की मांग कर डाली। कुल मिलाकर कंप्यूटर बाबा के बयान को सुनकर लगता है कि वे आने वाले समय में madhya pradesh की सियासत में साधु संतों की लाइन लगाना चाहते हैं। Bureau report, MP news, Mandla.